आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। Sadhana जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और इसकी प्रत्येक प्लेलिस्ट को देखें। यह जो चैनल है, इसमें विशेष रूप से वो वही सारे टॉपिक्स बताए, बताने की प्रयास है, क्योंकि जो कि जो साधनाओं में आवश्यक होते हैं, इसलिए कोई भी वीडियो को छोड़े नहीं, तभी Sadhana Paksh पता चलेगा और उसके Sadhana करने से पहले और Sadhana करने के बाद में सारी जो भी परिस्थितियाँ आती हैं, ज्ञान होता है, चीज़ें होती हैं, वो पता चलेंगी। तो इस वाले वीडियो का जो टॉपिक है वो है Sadhana Paksh भाग नौ और Shivatva Prapti Sadhana. ये जो Sadhana Paksh के जो मैं वीडियोस बना रहा हूँ तो इसकी प्लेलिस्ट ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि ये भाग भाग नौ है। तो इसके पहले के जो भाग आठ हैं और आगे आने वाले जो भी बनेंगे Sadhana Paksh के बारे में, वो ज़रूर देख लीजिएगा। उनमें विशेष रूप से जो साधनाएँ हैं आवश्यक होती हैं और निश्चित तौर पे जो है वो उन साधनाओं में ये ज्ञान मदद करता है, इसलिए उनको देखना भी आवश्यक है, तो वो देख लीजिएगा। तो इस वाले वीडियो में Shivatva Prapti Sadhana ये जो है Yajurveda Samhita में दी हुई है। अब ये जो है यजुर्वेद का जो चौंतीसवां अध्याय है, उसमें शुरू के छः मंत्र हैं, एक से छः, उनमें ये चीज़ें दी हुई हैं। इसमें है कि इसका मतलब क्या, Shivatva प्राप्ति का क्या मतलब है, तो इसमें यह है कि इसमें जो है हमेशा अपने जो छहों के जो छहों जो है इसमें जो मंत्र हैं उसमें ये प्रार्थना करी गई है कि मेरा मन जो है कल्याणकारी भगवत संबंधी संकल्प से युक्त हो। तो क्या होता है कि इसमें जो है इसको करने से क्या होता है कि मन में कल्याणकारी भावनाएं पैदा होती हैं, और कल्याणकारी भावनाएं जो पैदा होती हैं वो कल्याण करने का जो, यूँ तो सारे देवी देवता कल्याण करते हैं, लेकिन जो, जो परम शिव हैं वही जिन्होंने सृष्टि की पूरी, जिनकी शक्ति ने पूरी शक्ति सृष्टि की रचना करी, तो वहाँ से ही उनको, उनसे एक जुड़ाव बनता है, क्योंकि परम कल्याणकारी जो है वो कोई भी अगर है तो वो परम शिव ही है। तो ये जो उनका ये सेंस में इसको ये कहा जाता है कि ये शिव संकल्प होता है कि वो सबका कल्याण हो, यानी कि अगर उसको उल्टा समझा जाए तो जो शिव की Sadhana करेगा तो उसके मन में कल्याणकारी भावनाएं आएंगी ही आएंगी, वो सबके कल्याण के बारे में सोचेगा।
तो इसलिए जो है ये जो छह मंत्र हैं यजुर्वेद में चौंतीसवें अध्याय के शुरुआत के छह मंत्र जो हैं, इनको शिव संकल्प सूत्र भी कहते हैं, सूक्त भी कहते हैं, या इनको कल्याण सूक्त भी कहते हैं। और इनको करने से क्या होता है कि जो मन है वो इस प्रकार का बनता चला जाता है कि वो शिव की जो कल्याणकारी जो संकल्प होता है उसके जैसा होने लगता है वो। अब जब वो शिव के कल्याणकारी संकल्प के जैसा युक्त होने लगेगा तो वो शिवत्व की तरफ ही आपको ले जाएगा, शिवत्व प्राप्ति करा देगा। अब मन कितना बलवान होता है उसका भी वर्णन इन्हीं छह सूक्तों में है। तो मैं एक एक करके जो छह सूक्त हैं उनमें जो मूल बिंदु है वो बता रहा हूँ, जिसको समझ में आएगा कि मन की ताकत क्या होती है। और फिर वो अगर उसके मन, वो मन में ये चीज़ आ जाए कि, कि कल्याण उस या मन में कल्याणकारी जो भावनाएं पैदा हो जाए, भगवत संबंधी संकल्प पैदा हो जाए, तो वो शिवत्व की प्राप्ति करा देता है। तो ये है कि पहला वाला मंत्र जो है उसमें यह है कि जागृत अवस्था में जो मन जो है वो बहुत दूर दूर तक जाता रहता है, गमन करता है, और इसी प्रकार वो सुप्तावस्था में भी दूर दूर तक गमन करता है। और ये सारा मन जो है वो जितनी भी इंद्रियां हैं उनको उन, उन इंद्रियों का ज्योति रूप है, यानी उनका प्रवर्तक है, उनको मन ताकत देता है। और वो जो, जो जीवात्मा है, आत्मा है, उसका भी एक माध्यम है, ये दिव्य माध्यम है। जो इस प्रकार का जो मन है वो वो जो है मन कल्याणकारी भगवत संबंधी संकल्प से युक्त हो। दूसरा यह है कि जो है जो भी यज्ञ अच्छे काम करने वाले हैं, खासतौर पे जो यज्ञ करने वाले लोग हैं, वो इसी मन से यज्ञों के कार्य को संपादित करते हैं। ये मन जो है संपूर्ण प्राणियों के शरीर में विद्यमान है और यज्ञ में इसका में, में इसका बहुत ही ऊंचा स्थान है, आदरणीय स्थान है इसका। जो इसलिए मैं मतलब इस मन मन के लिए प्रार्थना करी गई कि ये मन जो है कल्याणकारी भगवत संबंधी संकल्प से युक्त हो। तीसरा मंत्र है इसमें ये ज्ञान संपन्न है, चेतनशील है और सभी प्राणियों के अंतःकरण में प्रकाश के ज्योति रूप में स्थित है। इसके बिना कोई भी कार्य संपादित नहीं हो सकता। जो इस प्रकार का मन है वो मेरा वो जो मन है वो कल्याणकारी भगवत संबंधी संकल्प से युक्त हो।
इसके बाद है अगले मंत्र में कि इस इस मन की सामर्थ्य बहुत अधिक है। ये मन अविनाशी है और इसकी मन की सामर्थ्य बहुत अधिक है, जो कि सभी भूत वर्तमान और भविष्य काल के ज्ञान को जानता है। इसलिए तथा इसके इसके द्वारा क्या होता है कि जो यज्ञ होते हैं उनका विस्तार किया जाता है। तो ऐसा मन जो है, हम, मेरा मन कल्याणकारी भगवत संबंधी संकल्प से युक्त हो। इसके अगला वाला मंत्र है, इसमें है कि इस मन में जितनी वैदिक ऋचाएं हैं वो प्रतिष्ठित रहती रहती हैं। इसमें साम वेद और यजुर्वेद के मंत्र स्थित रहते हैं और इस मन में प्रजाओं के यानी व्यक्तियों के जितने भी हैं उनके सारे चित्तों का ज्ञान स्थित रहता है। इस प्रकार का जो मेरा वो मन है वो कल्याणकारी भगवत संबंधी संकल्प से युक्त हो। और इसका जो छठा वाला जो मंत्र है उसमें है कि ये मन मनुष्य को उसके लक्ष्य तक पहुंचाता है और कभी बूढ़ा नहीं होता और प्राणियों को नियंत्रण करता है और अत्यंत वेगवान है और हृदय स्थान में स्थित रहता है। ऐसा जो मन है, ऐसा जो मेरा मन है वो कल्याणकारी भगवत संबंधी संकल्प से युक्त हो। तो ये तो मैंने आपको जो इसके जो छह मंत्र हैं उनके में जो उनका जो मीनिंग है उसको समझाया कि ये क्या है। लेकिन इससे एक बात तो स्पष्ट हो रही है कि अगर ये जो छह सूक्त हैं, इनको शिव संकल्प सूक्त भी कहते हैं, इनको अगर नित्य अभ्यास किया जाए, नित्य इनको पढ़ा जाए इनको, तो मन जो है वो कल्याणकारी भगवत संबंधी संकल्प से युक्त होने लगता है। और वो व्यक्ति का जो है शिव की तरफ में, मतलब कहते हैं वो शिव शिवत की तरफ में चलने लगता है वो। फिर जो होगा, जो कल्याण की भावना पैदा होगी वो शिवत शिव शिवत की प्राप्ति उसको निश्चित हो ही जाएगी उसको। यानी आप समझ लीजिए कि बड़े बड़े आप जो शिव के मंत्र हैं और अनुष्ठान हैं उनको करने के बजाय ये अगर छोटा वाला ये छह जो मंत्रों का सूक्त है इसको अगर पढ़ा जाए तो उसमें बहुत अधिक लाभ होता है और शीघ्र लाभ होता है। ये बात सही है कि जो व्यक्ति ऐसे होंगे जिनका मन बिल्कुल कल्याणकारी नहीं होगा, उनको इसको करने में बहुत अटपटा भी लगेगा और उनको मन भी नहीं करेगा।
बाकी सब लंबी चौड़ी कोई साधनाएं ढूंढ लेंगे, लेकिन इसको करने का मन नहीं लगेगा। लेकिन अगर वो करेंगे उसे तो उनको बहुत परिश्रम मतलब करना चाहिए, अपने आप को बहुत ताकत लगानी पड़ेगी इसको करने के लिए। लेकिन अगर करते चले गए, बिना नागा प्रतिदिन करते चले गए, तो कुछ दिनों में ज़रूर उनको अपने अंदर में परिवर्तन लगेगा। सबसे पहली बात तो ये होगी कि उनका मन शांत होने लग जाएगा और फिर उनके मन में जो दूसरों के प्रति कोई भी अगर कुछ भी नेगेटिव चीज़ होगी तो वह कम होने लग जाएगी और धीमे धीमे समाप्त हो जाएगी और कल्याणकारी भावनाएं विकसित होने लग जाएंगी। जैसे ही कल्याणकारी भावनाएं विकसित होने लग जाएं, समझ लीजिए कि अब सही स्थान पे पहुंच रहे हैं। और फिर उसके आगे जैसे जैसे होता जाएगा मन उस शिवत्व की तरफ ही जाएगा। वो ये बात अनुभव की है, ये बिना इसको करे ये बात नहीं समझी जा सकती। इसके बारे में कितना भी बता दिया जाए, जब तक कोई करेगा नहीं, शिव संकल्प सूक्त का मतलब नहीं समझ में आएगा। लेकिन इतना ज़रूर है कि ये Shivatva Prapti की Sadhana है, जो कि करते करते जो है उस व्यक्ति की चेतना को उस चेतना से जोड़ देती है जो परम शिव है। इस सेंस में ये बहुत ही ऊंची कैटेगरी की Sadhana है, बहुत ही ऊंचे दर्जे की Sadhana है। इस वीडियो को बनाने के लिए मेरा यही उद्देश्य था कि ये Sadhana जो है ये बहुत कम लोगों को पता है कि ये Shivatva Prapti की Sadhana है, तो ये मैं लोगों के सामने इसको प्रस्तुत करूं। तो आशा करता हूं कि आपको सब जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।